Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी, क्या हाल चाल है? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। आप लोगों को जैसा कि पता है साढ़े नौ बजे अपनी क्लास होती है और अब मैं आप लोगों को क्या करवाने वाला हूं, chemistry में आप लोगों को पूरी करवा दी है। एक दो टॉपिक बचे हैं जो वीकेंड पे मैं आपको करा दूंगा, छोटे से हैं, मतलब चालीस तीस पैंतीस मिनट के हैं। तो अब हम लोग जो NTPC CBT 1 के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे science के, वो हम लोग कंटिन्यू करते हैं। मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को करवाए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन अभी बाकी भी है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो आप लोगों को मैं बता दूं, डेली जो एमसीक्यू की क्लास होती है आप लोगों के लिए, वो 1 पीएम और 2 पीएम पे मैं दो क्लास लेता हूं Unacademy पे स्पेशल। दोनों ही क्लासेस बहुत शानदार होती है आपके लिए, क्लास से जुड़ी है। यहाँ पर science के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कराता हूँ, यहाँ पर 2 बजे science के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाता हूँ। ये दोनों ही क्लासेज एकदम फ्री है और यहाँ पर आप लोगों को आपकी रैंक मिलती है। तो क्लास में जुड़िए आप लोग, देखिए क्या शानदार आप लोगों को सीखने को मिलता है। तो Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, गोल सेलेक्ट करिए एसएससी एग्जाम, इसके स्पेशल क्लासेज में आइए, मेरा नाम सर्च करिए नीरज जांगिड़, मुझे फॉलो कर लीजिए, इधर स्पेशल क्लासेज में आपको मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे ना, आप लोगों से कोड पूछा जाता है, तो नीरज 11 लगा के आप लोग इसको अनलॉक कर देंगे। दोस्तों बेहतर तैयारी के लिए सब्सक्रिप्शन से जुड़िए, यहाँ पर आप लोगों को सारे सब्जेक्ट्स मिलते हैं, मैथ्स, रीजनिंग, जीके। दोस्तों मेरे science का कंप्लीट कोर्स यहाँ पर अवेलेबल है, science का मेरा कोर्स अवेलेबल है पूरा, आप लोग इसको जुड़िए। मेरे science के कोर्स तो दिखेंगे आप लोगों को, बाकी के जो टीचर्स है वो वाले कोर्स भी आप लोगों को देख देख लोगे एक ही सब्सक्रिप्शन में। तो जब सब्सक्रिप्शन लोगे यहाँ पर आपके पास में प्राइस आएगा, कोड लगाइए नीरज 11, जो डिस्काउंट आए वो वाली प्राइस पे करिए। दोस्तों किसी भी कैटेगरी में ले सब्सक्रिप्शन, नीरज 11 कोड हर जगह आप लोगों का एप्लीकेबल है, ठीक है, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन जो cbt 1 में पूछे गए थे। और दोस्तों group d में मैं बोल रहा हूं आप लोगों को यही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चलिए तो पहले मैं आप लोगों को बताता हूं, 3 मार्च को सुबह 10:30 बजे वाली शिफ्ट में जो आप लोगों के क्वेश्चन पूछे गए थे। चलिए स्टार्ट करते हैं। बताइए, क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे कि इनमें से लाई डिटेक्टर मशीन कौन सी है, झूठ को पता लगाने वाली मशीन कौन सी है। तो आप लोग जानते हैं टैकोमीटर क्या होता है, टैकोमीटर। तो कोई भी अगर आप लोगों की शाफ्ट, आप लोग बोलेंगे शाफ्ट क्या होता है सर, कुछ भी नहीं होता, एक रॉड है, इसी को शाफ्ट बोल देंगे। अगर वो रॉड रोटेशन कर रही है, इसी को आप लोग शाफ्ट बोल दोगे। या कोई पहिया दोस्तों जो रोटेशन कर रहा है, इसका रोटेशनल स्पीड क्या है, इसकी घूर्णन गति क्या है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना इसकी घूर्णन गति है 100 आरपीएम, इसका मतलब क्या है, एक मिनट में 100 रोटेशन कर रहा है। तो जो रोटेशनल स्पीड होती है, घूर्णन गति, वो तो टैकोमीटर से मापी जाती है। पॉलीग्राफ जो होता है ना, कोई इंसान झूठ बोल रहा है सही बोल रहा है, उसका पता लगाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं पॉलीग्राफ का। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे।
क्वेश्चन में बोला जा रहा है इनमें से कौन सा एनिमल टिश्यू का टाइप नहीं है, बताओ, बताइए इनमें से कौन सा एनिमल टिश्यू का टाइप नहीं है। तो आप लोग जानते हैं उत्तक क्या होते हैं, टिश्यू, ग्रुप ऑफ सेल, कोशिकाओं के समूह को ही हम लोग क्या बोलते हैं, उत्तक बोलते हैं। अब आप लोगों को पता है प्लांट में भी टिश्यू पाए जाते हैं, एनिमल में भी टिश्यू पाए जाते हैं। दोस्तों ये जो एपिथेलियल टिश्यू है जिसको हम लोग हिंदी में उपकला उत्तक भी बोलते हैं, ये एनिमल में पाया जाता है क्या? हम भी तो एक प्रकार के एनिमल है, हमारे में पाया जाता है क्या? बिल्कुल पाया जाता है। मस्कुलर टिश्यू पाया जाता है, बिल्कुल। कनेक्टिव टिश्यू पाया जाता है, बिल्कुल। देखो इस बार NTPC में यह भी पूछा गया था कनेक्टिव टिश्यू के एग्जाम्पल, ध्यान रखो दोस्तों, बोन आपकी हड्डी भी इसका एग्जाम्पल है, ब्लड भी इसी का एग्जाम्पल है, कार्टिलेज जो होता है वो भी इसी का एग्जाम्पल है। अब आप लोग बोलेंगे कैसे ब्लड एक टिश्यू कैसे हुआ, पहले तो मुझे बताओ ब्लड में क्या कोशिकाएं नहीं पाई जाती क्या? Red blood cell, WBC, platelets, तो ये कोशिकाओं का समूह है ना, तो उसको टिश्यू बोलेंगे। और ब्लड पूरी बॉडी में आप लोगों का फ्लो करता है, पूरी बॉडी को कनेक्ट करके रखता है, इसलिए ये आपका कनेक्टिव टिश्यू है। सिमिलरली बोन में जो बहुत सारी कोशिकाएं पाई जाती है उन कोशिकाओं का नाम क्या है, ऑस्टियोसाइट। क्लियर है। बात करें कार्टिलेज में जो पाई जाती है उसको बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट, उन कोशिकाओं को। तो बहुत सारी कोशिका पाई जाती है, तो ये भी एक टिश्यू हो गया। और पूरी बॉडी में आप लोगों के पाए जाते हैं तो पूरी बॉडी को कनेक्ट करने का काम करते हैं, तो इसलिए कनेक्टिव टिश्यू है। दोस्तों मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कौन से होते हैं? ये प्लांट में पाए जाते हैं, ना कि एनिमल में। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। अब आप लोग बोलेंगे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या होते हैं? दोस्तों ये उन कोशिकाओं का समूह है जिन कोशिकाओं में सेल डिवीजन हो सकता है, कोशिका विभाजन हो सकता है। प्लांट में कुछ टिश्यू ऐसे होते हैं जिनकी कोशिकाओं में सेल डिवीजन नहीं हो सकता, उसको परमानेंट टिश्यू बोलते हैं। क्लियर है क्या? उसको हम लोग स्थायी उत्तक बोलते हैं, जबकि इनको हम लोग बोलते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, क्योंकि इनमें सेल डिवीजन हो सकता है। और इसका हिंदी में एक नाम और है विभोज्योतक, ध्यान रखेंगे विभोज्योतक उत्तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? नंदा देवी नेशनल पार्क कहां पर है बताइए। चार आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, तो नंदा देवी नेशनल पार्क की अगर हम लोग बात करें तो इसके लोकेशन कहां पर है? उत्तराखंड में ये स्थित है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बताइए, बताइए दोस्तों उन एनिमल्स को आप लोग क्या बोलोगे जो प्लांट और एनिमल दोनों को खा सकते हैं? मांसाहारी यानी कार्निवोर, सर्वाहारी यानी ओमनीवोर, शाकाहारी यानी हर्बीवोर, मांसाहारी, कार्निवोर, ओमनीवोर या आप लोग हर्बीवोर, कुछ भी नहीं बोलोगे इनमें से बताओ। चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं।
तो देखिए ऐसे एनिमल जो प्लांट खाते हैं या प्लांट के कोई प्रोडक्ट खाते हैं, मांस वगैरह नहीं खाते हैं, केवल आप लोगों के दोस्तों प्लांट या प्लांट के कुछ प्रोडक्ट खाते हैं, तो आप लोग इनको क्या बोलते हो? हर्बीवोर बोलते हो, शाकाहारी बोलते हो, ठीक है। ऐसे एनिमल्स जो दोस्तों मांस खाते हैं, मीट खाते हैं, जैसे भैया शेर हो गया, वो घास फूस थोड़ी खाएगा, तो उसको आप लोग क्या बोलोगे? क्या बोलोगे? कार्निवोर बोलोगे, मांसाहारी बोलोगे। और कुछ आप लोगों के ऐसे एनिमल्स होते हैं जो कि क्या खा लेते हैं दोस्तों, ये प्लांट या प्लांट के कुछ प्रोडक्ट, मांसाहारी सब खा लेते हैं, वो होते हैं ओमनीवोर, सर्वाहारी। तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? Option number C. और दोस्तों जो ह्यूमंस होते हैं वो इसी का एग्जाम्पल्स होते हैं, ह्यूमंस। अब आप लोग बोलेंगे सर नहीं मैं तो प्योर वेजिटेरियन हूँ, जैसे मैं भी प्योर वेजिटेरियन हूँ, फिर सर आपने ह्यूमन को इसमें काउंट क्यों करा है? कुछ ह्यूमंस तो खाते हैं ना, और ह्यूमन का दोस्तों उनका बॉडी इस प्रकार से है, वो दोनों खा सकते हैं, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर बताएंगे। प्रोटोप्लाज्म शब्द किसने दिया? ये जो प्रोटोप्लाज्म वर्ड था ये दिया किसने? Who coined the term protoplasm? अब क्वेश्चन ये आता है प्रोटोप्लाज्म होता क्या है, उसके बारे में बताएंगे ना कि ये वर्ड दिया किसने, बताओ, बताएं। चार आपको ऑप्शन दिए हुए हैं, देखो समझो मेरी बात को, प्रोटोप्लाज्म होता क्या है पहले ये समझो, इधर आओ। देखो आप लोग जानते हैं जो हमारी कोशिका होती है ना, कोशिका, इस कोशिका के चारों ओर एक क्या होती है, लेयर होती है जिसको बोलते हैं सेल वॉल, यानी कोशिका भित्ति। इसके अंदर एक और लेयर होती है जिसको हम लोग बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, हिंदी में कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली। दोस्तों सेल वॉल किसी में पाई जाती है, किसी में नहीं पाई जाती, लेकिन जो सेल मेम्ब्रेन होता है ना वो सभी में पाया जाता है, चाहे फंगस की सेल हो, चाहे प्लांट की सेल हो, एनिमल की सेल हो, बैक्टीरिया की सेल हो, सभी में सेल मेम्ब्रेन क्या होता है, पाया ही जाता है। अब दोस्तों ध्यान रखेंगे, आप लोगों को पता है कोशिका के अंदर होता है न्यूक्लियस, जिसको आप लोग बोलते हो केंद्रक। तो दोस्तों न्यूक्लियस और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में एक लिक्विड भरा होता है जिसको आप लोग बोलते हो साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य। क्लियर? और ये साइटोप्लाज्म प्लस ये न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियस, इसी को मिला के हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। समझ में आ गई बात को? तो आप लोगों से अगर पूछा जाए क्वेश्चन में प्रोटोप्लाज्म की डिस्कवरी किसने करी, तो दोस्तों डूजाडीन नाम के साइंटिस्ट ने क्या करा था, डिस्कवर किया था प्रोटोप्लाज्म को। लेकिन इन्होंने जो इनका नाम दिया था वो क्या दिया था दोस्तों, सैरकोडे दिया था। फिर सर ये वाला नाम प्रोटोप्लाज्म किसने दिया, तो दोस्तों पुरकिंजे नामक साइंटिस्ट ने ये नाम दिया था प्रोटोप्लाज्म। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। समझ गए बात को? चले आगे आ जाओ। तो अब मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं 12 मार्च को सुबह साढ़े दस बजे वाली शिफ्ट में जो science के क्वेश्चन पूछे गए थे। आ जाइए दोस्तों, आंसर बताइए, आंसर बताइए। बेकिंग पाउडर में कौन कौन से एलिमेंट पाए जाते हैं ये आप लोगों को बताना है, बताइए। साइड में हो जाता हूं मैं, क्वेश्चन नहीं दिख रहा तो।
तो बेकिंग पाउडर कौन सा हो जाएगा आप लोगों का? सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट। तो कौन कौन से तत्व होते हैं? Na, Na कौन सा होता है? सोडियम। इसको Na से क्यों रिप्रेजेंट करते हैं? क्योंकि सोडियम का लैटिन नेम नेट्रियम होता है। तो सोडियम इसमें होता है, हाइड्रोजन होता है, कार्बन होता है, ऑक्सीजन होता है। सोडियम होता है, हाइड्रोजन होता है, कार्बन होता है, ऑक्सीजन। कहीं पर पोटेशियम दिख रहा है क्या? के नहीं दिख रहा सर, इसको हटाओ। कहीं पर सल्फर दिख रहा है क्या? एस नहीं दिख रहा सर, इसको हटाओ। ठीक है, सल्फर नहीं दिख रहा, तो ऑप्शन नंबर टू ही बचा हमारे पास में। चलिए आगे चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे। जो टीबी होता है वो किसके कारण होता है? टीबी जो रोग होता है वो किसके कारण होता है, ये आप लोगों को बताना है। बताओ टीबी किसकी वजह से होता है? ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, विषाणु, वायरस, कवक यानी फंगस, प्रोटोजोआ या जीवाणु, जिसको हम लोग इंग्लिश में बैक्टीरिया बोलते हैं। तो टीबी आप लोग सभी जानते हैं बैक्टीरियल डिजीज है, यानी बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर आ जाएगा। अगर आप लोगों से नाम पूछे इसके बैक्टीरिया का नाम तो बताओ, तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये इसका बैक्टीरिया का नाम हो जाएगा। ये इसका जो बैक्टीरिया होता है आपके किस भाग पे प्रभाव डालता है दोस्तों? आपके लंग्स पे, आपके फेफड़ों पे प्रभाव डालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे साइड में हो जाता हूं, बताइए क्या बोला जा रहा है, मैं तो देखिए। भारत 2018 के विश्व पर्यावरण दिवस, साथ में यह भी लिख दिया कब मनाया जाता है, 5 जून को मनाया जाता है। तो ये इसका वैश्विक मेजबान था, होस्ट करा था भारत ने। तो आप लोगों को थीम बतानी है 2018 वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की थीम क्या थी, बताओ, बताइए क्या आंसर हो जाएगा? जल प्रदूषण को रोकना, beat water pollution, beat thermal pollution, beat plastic pollution, beat air pollution, क्या हो जाएगा? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा option number three, beat plastic pollution. और अगर आप लोगों से 2020 की पूछे, 2020 की क्या हो जाएगी? Time for nature. 2020 की क्या हो जाएगी? Time for nature. चलो आगे, अब मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं 2 मार्च। देखिए दोस्तों, हो सकता है क्वेश्चन इसमें ज्यादा हो, तो मैं उन क्वेश्चन को हटाते चल रहा हूं जो हम लोग पहले कर चुके हैं। क्या बार बार एक ही क्वेश्चन को करा जाए? समझ गए बात को, क्या मैं बोलना चाह रहा हूं? तो जो क्वेश्चन मैंने अभी तक नहीं करवाए हैं वो वाले क्वेश्चन ही इंक्लूड कर रहा हूं। जैसे मान लो कुछ क्वेश्चन अगर पुरानी शिफ्ट में आ चुके हैं तो वो उसको छोड़ता जा रहा हूं मैं, क्या मतलब एक ही चीज को बार बार करोगे। तो 2 मार्च की सुबह 10:30 बजे वाली शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए वो हम लोग करते हैं। दोस्तों देखो, ये वाला जो क्वेश्चन है ना, आप लोगों को हो सकता है समझ में नहीं आए, है ना, मतलब क्योंकि बहुत ज्यादा वो है, तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को बताता हूं। देखो देखो समझो इधर, देखो समझो आप लोगों को दोस्तों यहां पर एक कथन दिया हुआ है, स्टेटमेंट दिया हुआ है, कोई बात नहीं है, मैं पढ़ के बता देता हूं, कोई बात नहीं है। आप लोगों को यहां पर एक स्टेटमेंट दिया हुआ है, बता दूं, धूप सेकना विटामिन डी का एक स्रोत है। मैं बता देता हूं क्या लिखा हुआ है। यह बोला जा रहा है अगर आप लोग धूप सेकते हो तो यह विटामिन डी का एक स्रोत है, एक चिकित्सीय सलाह। ठीक है, ये स्टेटमेंट दिया हुआ है कि एक आप लोगों का मेडिकल स्टेटमेंट है कि अगर आप लोग धूप सेकते हो तो ये आप लोगों का विटामिन डी का सोर्स है। अब इससे दोस्तों दो धारणाएं निकाली जा रही है। पहला, धूप सेकना विटामिन डी का एकमात्र स्रोत है, इससे क्या ये निकाल सकते हो क्या आप, इसका क्या ये सेंस है क्या कि धूप सेकना विटामिन डी का एकमात्र स्रोत है? दूसरा, लोग शरीर में विटामिन डी प्राप्त करने के एक तरीके के रूप में धूप सेक सकते हैं। तो भैया कौन सा सही है? भैया विटामिन डी के लिए आप लोग धूप सेक सकते हो, केवल यही तो सही है। ऐसा थोड़ी है केवल और केवल विटामिन डी आप लोगों का सनलाइट से ही आप लोगों को विटामिन डी मिलेगा। नहीं दोस्तों, आप लोग क्या करिए, मिल्क के प्रोडक्ट खाइए, बटर खाइए, चीज खाइए, पनीर खाइए, विटामिन डी आपको मिलेगा। फिशेस में पाया जाता है विटामिन डी। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? केवल आप लोगों का धारणा टू सही है ना। अभी पता नहीं हिंदी में क्या देते हैं यार, समझ नहीं आता बच्चे का, एग्जाम में देखे तो बच्चे का ही दिमाग खराब हो जाए, कैसे कैसे हिंदी में, हिंदी वाला भी सही नहीं दे रखा, इंग्लिश तो छोड़ो अब। चलो बताओ, बताइए, दृश्यमान विकिरण विजिबल रेडिएशन की खोज किसने करी? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए बताइए, चार ऑप्शन दिए हुए बताइए। देखो मेरी बात समझो आप लोग, आप लोग जानते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होती है, विद्युत चुंबकीय तरंगे, ऐसी तरंगे जिनको आगे चलने के लिए कोई माध्यम की आवश्यकता नहीं है, वो निर्वात में से भी चल सकती है, वैक्यूम में से भी ट्रेवल कर सकती है। अच्छा, ऐसे कौन कौन सी होती है बताइए? एक्सरे हो गई आप लोगों की, माइक्रोवेव हो गई, रेडियो वेव्स हो गई, बहुत सारी है, इंफ्रारेड रे हो गई। दोस्तों कुछ आप लोगों की वेव ऐसी भी होती है, है ना, जिसको हम लोग देख सकते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं विजिबल रेडिएशन। तो इस वाले जो वेव्स है इनकी डिस्कवरी किसने करी थी? इनकी डिस्कवरी करी थी न्यूटन भैया ने। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। समझ गए बात को? चलिए यहां पर आप लोग देख सकते हो, देखो जितनी भी आप लोगों की ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है ना, विद्युत चुंबकीय तरंगे, जैसे मान लो ये कोई तरंग है तो इसका ये जो टॉप पॉइंट टॉप पॉइंट है इसको क्रस्ट बोलेंगे, श्रृंग बोलेंगे, और ये जो गड्ढा है इसको बोलेंगे ट्रफ यानी गर्त। फिर आप लोगों का क्रस्ट आएगा, फिर ट्रफ आएगा, फिर क्रस्ट, फिर ट्रफ। तो दो क्रस्ट के बीच की दूरी को आप लोग वेवलेंथ बोलते हो, तरंग दैर्ध्य बोलते हो। तो वेवलेंथ के आधार पर जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती है अलग अलग होती है। जिनकी वेवलेंथ ज्यादा होती है उनको रेडियो वेव्स बोलते हैं, जिनकी वेवलेंथ सबसे कम होती है उनको गामा रेज बोलते हैं। इससे ज्यादा होती है जो एक्सरे होती है, इससे ज्यादा अल्ट्रावायलेट होती है, फिर इसके बाद में विजिबल लाइट आती है जो हम लोग देख सकते हैं। ठीक है, आ जाओ।
अब मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं 15 फरवरी की शिफ्ट में सुबह तीन बजे वाली, सॉरी दोपहर तीन बजे वाली शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, बताइए, बताओ दोस्तों। लैक्टोज इंटॉलरेंस किसको बोलोगे? इसके मैंने ऑप्शन नहीं छुपाए क्योंकि ऐसा अगर ये डंडी लगाता है एक तो पूरे के पूरे छुप जाते ना, चारों ऑप्शन भी ढंग से नहीं देख पाते आप लोग। देखो लैक्टोज इंटॉलरेंस दोस्तों, इंटॉलरेंस का मतलब क्या है? आप सहन नहीं कर रहे, आप टॉलरेट करना क्या होता है? सहन करना होता है। अब आप लोगों को कोई व्यक्ति भाई नहीं रहा, आप लोग उसको टॉलरेट कर ही नहीं पा रहे, तो उसको आप लोग, हम लोग बोलते हैं इंटॉलरेंस। जैसे किसी किसी के स्टेटस पे लगा होता है ना जीरो इंटॉलरेंस, मतलब ट्राई भी मत करना कुछ बातें करने की। तो जीरो इंटॉलरेंस का मतलब क्या है? वो कुछ सहन कर, कर ही नहीं सकता, वो बिल्कुल भी फालतू की बकवास। तो देखो यहां पर देखा जा रहा है लैक्टोज इंटॉलरेंस का मतलब क्या है। आप लोग देखेंगे दोस्तों लैक्टोज होती क्या है। आप लोग जो भी भोजन करते हो उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है, प्रोटीन भी होता है, फैट भी होता है, जानते हो ना? ठीक है। तो आप लोगों ने जो भी भोजन करते हो उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है, आप लोग जानते हो। कार्बोहाइड्रेट का ही कॉमन नेम क्या है? शुगर है। क्यों सर कार्बोहाइड्रेट को शुगर क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये चबाने पे मीठी लगती है, मीठा इसका स्वाद होता है। कार्बोहाइड्रेट दोस्तों अलग अलग प्रकार का होता है, या मैं बोलूं शुगर अलग अलग प्रकार का होता है। तो लैक्टोज भी एक प्रकार का क्या है? शुगर है। ये शुगर कहां पर पाई जाती है? आप लोगों के मिल्क में पाई जाती है, दूध में, है ना, दूध में पाई जाती है, या मिल्क के किसी प्रोडक्ट में पाई जाती है। अब दोस्तों इसमें जो लैक्टोज पाई जाती है उसके साथ में क्या होता है आपको पता है? इधर देखो, देखो दोस्तों जो लैक्टोज होता है ना, ये किस किस से मिलकर बना होता है? ग्लूकोज से और गैलेक्टोज से मिलकर बना होता है। तो आप लोगों ने दूध पी लिया, दूध में लैक्टोज आ गई। अब आप लोगों को इसका पाचन भी तो करना पड़ेगा। पाचन का मतलब क्या है? इसको सिंपल मॉलिक्यूल में टूट तोड़ना। तो लैक्टोज ग्लूकोज और गैलेक्टोज से मिलकर बना होता है। अगर लैक्टोज टूट जाए ग्लूकोज और गैलेक्टोज में तो हम लोग बोलेंगे लैक्टोज का पाचन हो चुका है। अब ये काम कौन करता है? तो देखो इधर आओ, देखो आप लोग जब दूध पियोगे, दूध पियोगे नीचे आएगा, नीचे आएगा, तो छोटी आंत में जब दूध आएगा तो हम लोग बोलते हैं दूध में जो लैक्टोज होगा वो इधर आएगा। दोस्तों जो आपकी छोटी आंत होती है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन, इससे एक जूस निकलता है जिसको हम लोग बोलते हैं इंटेस्टाइनल जूस, यानी आंत रस। उसमें कई एंजाइम पाए जाते हैं। आप लोग बोलेंगे एंजाइम क्या होते हैं? जो कि भोजन के पाचन में मदद करते हैं। तो यहाँ पर एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है लैक्टेज। तो वो लैक्टेज क्या करता है? लैक्टेज इस लैक्टोज का पाचन करता है। तो अगर दोस्तों छोटी आंत में लैक्टोज का पाचन नहीं हो पा रहा, इसी को हम लोग बोलते हैं लैक्टोज इंटॉलरेंस। ठीक है, तो एक ऐसी स्थिति जिसमें छोटी आंतें दूध उत्पादों में पाई जाने वाली शर्करा को तोड़ने में असमर्थ होती है। समझ गए बात को? आ जाओ बताएंगे क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, बताओ।
बताओ। जब डैश वस्तुएं प्रकाश के मार्ग में आती है तो छाया बनती है। आप लोग देखेंगे किसी की भी इमेज क्यों बनती है, परछाई क्यों बनती है। जैसे मान लीजिए दोस्तों यहां पर कोई पेड़ है, कोई पेड़ है, यहां पर क्या है, सूर्य है, सूर्य से दोस्तों प्रकाश की किरणें आ रही थी। आप लोगों को पता है गर्मी में आप लोग देखोगे, गर्मी क्या सर्दी कभी भी देख लो आप लोगों को, यहां पर इसकी इमेज बन जाती है क्या, इसकी छाया बन जाती है क्या, बताओ। अरे छाया बनती ही नहीं बनती, क्यों बनती है? मतलब देखो समझो मेरी बात को, छाया इधर बनने का मतलब क्या है, सभी जगह तो दोस्तों लाइट रहती है, प्रकाश रहता है, यहाँ पर अंधेरा अंधेरा सा रहता है क्या, परछाई में काला काला सा रहता है क्या, क्यों रहता है, समझो बात। ये उजाला कब नजर आता आपको, जब इस पे लाइट आती, जब इस पे प्रकाश आता। दोस्तों इस जगह काला क्यों नजर आ रहा है, क्योंकि इधर प्रकाश पहुंच ही नहीं पा रहा। क्यों नहीं पहुंच पा रहा, क्योंकि ये जो आप लोगों का पेड़ है ना, ये ओपेक है, अपारदर्शी, अपने में से लाइट को गुजरने नहीं दे रहा। तो इसमें से जब लाइट गुजरेगी नहीं, यहाँ पर कैसे पहुंचेगी, यहाँ तो अंधेरा ही नजर आएगा ना, यहाँ तो छाया बनेगी ना, परछाई बनेगी ना। तो परछाई कब बनती है, जब दोस्तों अपारदर्शी वस्तु से जब प्रकाश गुजरता है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट बताएंगे, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक नेचुरल रिसोर्स कौन सा है इसमें से, और अक्षय संसाधन है, मतलब दोस्तों रिन्यूएबल है। करेक्ट आंसर आपका सूर्य का प्रकाश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर बताएंगे। देखो बताओ, देखो भैया क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर बल की दिशा में आरोपित असंतुलित बल के समानुपाती होता है, इस नियम को क्या कहा जाता है? दोस्तों इनमें से किस नियम ने ऐसा बोला कि जब किसी वस्तु पे आप मान लीजिए m द्रव्यमान है, जब आप लोग इस पे फोर्स लगाएंगे ना, तो लगाया गया फोर्स होता है ना, वो उसके संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है, या applied force is equals to rate of change of momentum, यानी जितना फोर्स लगाओगे इसके मोमेंटम में, इसके संवेग में जो परिवर्तन की दर होगी उतनी ज्यादा होगी। ये बात बताया था दोस्तों दूसरे नियम ने। कैसे बताया था बता दूं क्या, बता दूं? आ जाओ देखो इधर समझो, कोई बात नहीं, समझो इधर देखो। मान लीजिए दोस्तों कोई एक एम द्रव्यमान की कोई वस्तु थी, पहले रेस्ट में थी, विराम में थी, तो विराम में थी तो इसका वेग क्या था, जीरो होगा ना। तो दोस्तों प्रारंभ में इसका वेग क्या था, प्रारंभिक वेग को, इनिशियल वेलोसिटी को हम लोग u से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी सर u का मान कितना था, जीरो था। आपने क्या लगाया, आपने कोई लगा दिया इस पे फोर्स लगा दिया, फोर्स लगा दिया आपने इस पे। दोस्तों फोर्स लगाया, ऐसे फोर्स लगाया तो जरूर अब ये मोशन में आ जाएगा, गति में आ जाएगा, और गति में आएगा तो भैया इसके पास में कोई ना कोई वेग तो होगा ही ना। पहले इसके पास में जीरो वेग था, अब जो वेग आ गया उसको मान लेते हैं v। और ये जो घटना हुई कितने समय में हुई दोस्तों, टी समय में हुई, ठीक है।
क्लियर है क्या? तो न्यूटन का सेकंड नियम क्या बोलता है? लगाया गया फोर्स संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है। तो संवेग में कितना परिवर्तन हुआ? संवेग क्या होता है? द्रव्यमान गुना वेग। पहले द्रव्यमान m, वेग जीरो, यानी पहले संवेग था दोस्तों जीरो, अब बाद में संवेग कितना हो गया? द्रव्यमान m into वेग, अब संवेग इतना हो गया। तो संवेग में परिवर्तन कितना हो गया? mv minus this, यानी इतना परिवर्तन हुआ। कितने समय में हुआ? टी समय में हुआ। और इसी को तो लगाया हुआ फोर्स बोलते हो। तो आप लोग मुझे बताइए ये v क्या है? चेंज इन वेलोसिटी है ना, वेग में परिवर्तन, जीरो से v हो गया, और वेग में परिवर्तन बट्टे समय इसी को तो त्वरण बोलते हो। तो F बराबर ma जो आता है वो यहीं से आता है। ठीक है, चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बताओ। Which of the following is a non metallic mineral? इसमें से अधात्विक खनिज कौन सा है? अधातु चुन लो, सिंपल सी बात है। आयरन, प्लेटिनम, सिल्वर, सल्फर। बताओ। आयरन मेटल है, प्लेटिनम मेटल है, सिल्वर मेटल है, सल्फर आपका नॉन मेटल है, अधातु है। करेक्ट आंसर भैया ऑप्शन नंबर फोर आएगा। चले आगे, चलो अब मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं चार जनवरी वाले दिन सुबह साढ़े दस बजे के शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछे गए थे। करो इसको, बताओ इसको बताएंगे। The cause of hepatitis. Hepatitis क्या है दोस्तों? बीमारी है जिसमें आपके लीवर में सूजन आ जाती है। और ये हेपेटाइटिस जो होता है ये अलग अलग प्रकार का होता है। Hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D, hepatitis E. Basically virus की वजह से होता है। वो वायरस के जो अलग अलग प्रकार होते हैं ना, उसकी वजह से उन्होंने डिजीज को अलग अलग नाम दे दिया। तो हेपेटाइटिस ए हो, बी हो, सी हो, कुछ भी हो, ये सारे वायरस की वजह से होता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन आ जाएगा। बताओ, which branch of physics deals with the properties of fluid at rest? बताए, कल ही करवाया था मैंने। ये आपका हो जाएगा हाइड्रोस्टैटिक। हाइड्रो का मतलब होता है पानी, स्टैटिक का मतलब होता है रेस्ट। मतलब अगर कोई पानी, कोई वाटर रेस्ट में है ना, तो उसकी पूरी की पूरी स्टडी करना कि भैया बताओ इसकी विस्कोसिटी क्या होगी, इसमें अंदर कितना प्रेशर जनरेट हो रहा होगा, ये पूरी की पूरी की जो ब्रांच है डेट is hydrostatic है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। वैसे कायदे से यहां पर फ्लूइड की जगह क्या करना चाहिए था दोस्तों? वाटर करना चाहिए था। अब आप लोग बोलेंगे सर क्यों करना चाहिए था? क्योंकि दोस्तों फ्लूइड वाली जो ब्रांच होती है ना, वो होती है फ्लूइड स्टैटिक होता है, वो वो फ्लूइड स्टैटिक होता है, वो फ्लूइड स्टैटिक होता है। जैसे किसी ने अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ी हो तो आप लोगों को पता है थर्ड सेमेस्टर में आप लोगों का एक सब्जेक्ट होगा फ्लूइड मैकेनिक्स। दोस्तों इस फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर अलग अलग ब्रांच है, फ्लूइड स्टैटिक है, फ्लूइड काइनेमेटिक है, फ्लूइड डायनामिक्स है। पढ़ा है क्या आपने?
तो ये कायदे से क्या आना चाहिए था दोस्तों, वाटर आना चाहिए था। अगर इन्होंने फ्लूइड दिया है तो यहां पर आप लोगों का जो ऑप्शन होना चाहिए था वो फ्लूइड स्टैटिक होना चाहिए था। हाइड्रो का मतलब तो केवल और केवल पानी की स्टडी कर रहे हो, फ्लूइड का मतलब इसमें सारे फ्लूइड आ गए, केवल और केवल पानी नहीं है। समझ गए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? लेकिन कोई बात नहीं, अब railway ने दिया है तो हम लोगों को तो ऑप्शन थ्री चुनना पड़ेगा। अच्छा, इससे एक बात समझ में आई मेरे को, कोई बताएगा क्या? बताएगा क्या कोई? बताओ, जब तो पूछूं मैं, मुझे बताओ what is fluid, fluid क्या होता है? देखो मेरा क्वेश्चन ये है, फ्लूइड क्या होता है बताओ, क्या होता है फ्लूइड? फ्लूइड क्या होता है, कौन बताएगा फ्लूइड क्या होता है बताओ? एयर एंड वाटर को फ्लूइड लिक्विड है, fluid is a liquid substance, नहीं पता, बहाव को बोलते हैं, बाढ़ को बोलते हैं फ्लूइड, एयर प्लस वाटर को बोलते हैं। मुश्किल से सौ में से दो बच्चों का सही आ रहा है। देखो दोस्तों, जो मैटर होता है ना, पदार्थ होता है, वो तीन अवस्था में पाया जाता है ना। जनरली सॉलिड स्टेट आप लोग देखते हो, लिक्विड स्टेट देखते हो, गैस स्टेट देखते हो। तो भैया लिक्विड और गैस दोनों को मिला के ही हम लोग क्या बोलते हैं, लिक्विड और गैस, ये दोनों ही किस में आते हैं, फ्लूइड में आते हैं, ध्यान रखेंगे। अब भैया ये है रियल कॉन्सेप्ट, मैं भी आगे ये भी बता दूंगा क्यों बोला जाता है, लेकिन ध्यान से समझना, जो हमारे general science के पेपर आते हैं ना, उसमें आप लोग ध्यान रखना, फ्लूइड जो होगा ना वो लिक्विड को बोला जाता है। रियल में जो फ्लूइड होता है आपका, लिक्विड और गैस को मिला के हम लोग फ्लूइड बोलते हैं। मतलब कोई भी लिक्विड हो वो भी फ्लूइड होगा, कोई भी गैस हो उसको भी फ्लूइड बोलोगे। बेसिकली जो फ्लूइड होता है उसकी डेफिनेशन क्या है, fluid are the substance which can deform under the action of smallest shear force. समझ में आया नहीं आया ना? मतलब भैया फ्लूइड हम लोग उनको बोलते हो जिसपे चुन्नू सा भी फोर्स लगाए ना, उसमें डिफॉर्मेशन हो जाए, उसमें विकृति हो जाए। अब भैया ये सॉलिड है, मैंने चुन्नू सा फोर्स लगाया, लो कट, इसमें कुछ फर्क पड़ा क्या, इसमें कुछ डिफॉर्मेशन हुआ क्या? नहीं। लेकिन पानी में चिन्ना से एक बार उंगली करो कट, तो उसमें हलचल हो जाएगी क्या?
तो चुन्ना सा फोर्स लगाते हैं, अगर किसी में डिफॉर्मेशन हो रहा है तो इसको आप लोग फ्लूइड बोलोगे। जो एयर है ऐसे करो टक, तो या आप लोगों को भी देख नहीं पा रहे होंगे एयर, लेकिन उसमें जरूर डिफॉर्मेशन हो गया होगा। पानी में चिन्ना सा करो टक तो हलचल हो जाएगी ना। तो आप लोग लिक्विड भी एक फ्लूइड है, गैस भी एक फ्लूइड है। चलो आ जाओ। सात मार्च, अरे भैया कीन कॉलेज है, मेरे को लगा कालीन कॉलेज, कालीन भैया। तो सात मार्च को सुबह साढ़े दस बजे वाली शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन करते हैं, बताओ आंसर बताओ। कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व है जो थायराइड ग्रंथि के सामान्य संचालन हेतु आवश्यक है? दोस्तों आपको पता है जो थायराइड ग्लैंड होती है कहां पर पाई जाती है, इधर पाई जाती है। किस शेप की होती है? एस इस शेप की होती है, बटरफ्लाई शेप की होती है, या फिर आप लोग एच शेप की भी बोल सकते हो। थायराइड ग्लैंड से जो हार्मोन निकलते हैं इसका नाम क्या है? इसका नाम है दोस्तों थायरोक्सिन हार्मोन। ये थायरोक्सिन हार्मोन बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपकी बॉडी में। डिफरेंट डिफरेंट जो मेटाबॉलिक प्रोसेस होता है ना, डाइजेशन हो रहा है, रेस्पिरेशन हो रहा है, कोई भी प्रोसेस, उसके लिए थायरोक्सिन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन दोस्तों ये थायरोक्सिन हार्मोन का निर्माण तभी होगा जब आप लोगों के बॉडी में आयोडीन सफिशिएंट अमाउंट में है, ठीक है। अगर आयोडीन की मात्रा नहीं होगी तो ये थायरोक्सिन हार्मोन नहीं बनेगा, आपका थायराइड ग्लैंड में भी सूजन आ जाएगी। इसी समस्या को गोइटर बोलते हैं, ठीक है, घेंगा रोग बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, बताओ। केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच भरे हुए जेली जैसे पदार्थ को क्या बोला जाता है? देखो ये हमारा दोस्तों क्या थी, कोशिका थी। कोशिका के अंदर क्या था, न्यूक्लियस था, केंद्रक था। और ये जो कोशिका थी इसके अंदर वाली सरफेस को क्या बोला था, सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। तो न्यूक्लियस और इसके बीच में जो लिक्विड जेली जैसा पदार्थ भरा होता है इसको साइटोप्लाज्म बोलते हैं ना, कोशिका द्रव्य बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताएंगे, बताइए आप लोग। इनमें से कौन सी गैस सोडा वाटर जैसे वातित पेयों में विलय के रूप में? देखो दोस्तों एरेटेड वाटर किसको बोलते हो? एरेटेड वाटर ऐसा वाटर जिसमें कोई गैस भरी हुई है उसको हम लोग एरेटेड वाटर बोलते हैं। जनरली वो जो गैस, मान लो वाटर में अगर आप लोग एयर भी डालोगे तो उसको भी आप लोग एरेटेड वाटर बोलोगे। तो आप लोगों से पूछा जा रहा है जो सोडा वाटर होता है या जो एरेटेड वाटर होता है उसमें जनरली कौन सी गैस होती है? तो सोडा वाटर में क्या होता है, पानी में हम लोग क्या डालते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस डालते हैं, जिससे क्या बनता है, कार्बोनिक एसिड बनता है जो आप लोग पीते हो। तो करेक्ट आंसर आप लोग का हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, थ्री आप लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताएंगे, क्लाइमेट चेंज के रेफरेंस में आप लोगों को जी एच जी का पूर्ण रूप बताना है, फुल फॉर्म बताना है। जी एच जी सभी आप लोग जानते हैं। जी एच जी क्या हो जाएगा? ग्रीन हाउस गैसेस हो जाएगी, जो कि बड़ी समस्या है, क्योंकि अगर ग्रीन हाउस गैसेस की मात्रा बढ़ेगी, कौन कौन सी होती है ग्रीन हाउस गैसेस? जैसे सी एच फोर है, मीथेन गैस है, वाटर वेपर है। क्लियर है? तो ये क्यों आप ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती है दोस्तों? ये पृथ्वी के चारों ओर अगर इन गैसों की मात्रा ज्यादा होगी ना, तो सन से आने वाली जो आप लोगों की रेज होती है ना, ये उनको यहीं पर ट्रैप कर लेती है, जिसकी वजह से पृथ्वी के चारों ओर क्या रहता है दोस्तों, हीट बनी रहती है। पृथ्वी का ऑन एन एवरेज टेम्परेचर बढ़ रहा है, इसी समस्या को ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए पांच मार्च दोपहर तीन बजे वाली शिफ्ट के क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवाता हूं। बताओ इसका, इसका बताओ, बताओ। कपास के रेशों को बीजों से अलग करने की प्रक्रिया को आप लोग क्या बोलोगे? भैया जो कॉटन होता है ना, कॉटन के जो फाइबर्स आपको बनाने हैं, जो आप लोग जनरली घर में रोज इस्तेमाल करते हो, रुई, रुई जिसको बोलते हैं, तो वो आप लोगों को बनाना है। और वो जो आप लोगों के बनते हैं ना, आप लोग की जानकारी के लिए बता दूं, वो बीजों से बनते हैं, बीजों से। तो अगर कपास के रेशे आपको बनाना है बीज से, तो ये प्रोसेस को आप लोग क्या बोलोगे, या बीज से कपास के रेशों को अलग करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? हम लोग हिंदी में बोलते हैं ओटाई और इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों जिनाई। ठीक है, आइए मैं आप लोग को बताता हूँ। देखो इधर देखो, प्रोसेस बताता हूँ आपको। इधर देखो, ये देखो, देखो अब ये जो बीज से आप लोगों के जो कॉटन के फाइबर्स है ये तो आप लोग के अलग आ रहे हैं, और जो बीज हो जाएंगे वो आप लोगों के अलग हो जाते हैं। ये प्रोसेस है, इसको बोलते हैं ओटाई। क्लियर है क्या? तो ये जो आप लोगों के बीज के ऊपर जो कॉटन के फाइबर्स होते हैं उसको हम लोग ऐसे पास करते हैं, तो जो कॉटन के फाइबर्स होते हैं वो तो अलग हो जाते हैं और बीज आप लोगों के इधर गिर जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट में। उनतीस जनवरी को सुबह साढ़े दस बजे वाली शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन करते हैं। आ जाओ, बताओ बताओ। पुरानी किताबों में पन्नों के भूरे होने की प्रक्रिया को आप लोगों को पता है ना दोस्तों, लाइब्रेरी में जब बहुत पुरानी किताबें रहती है उनके जो पन्ने होते हैं वो भूरे हो जाते हैं। तो अगर आप लोगों से उसका कारण पूछे तो कारण तो होगा ऑक्सीडेशन यानी ऑक्सीकरण, लेकिन अभी आप लोगों से कारण नहीं पूछा जाता, उस प्रक्रिया का नाम पूछा जा रहा है, इस प्रक्रिया को क्या बोलोगे आप? ठीक है, तो कारण तो मैंने आपको बता दिया ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण। किसका ऑक्सीडेशन होता है? प्लांट। ये जो आप लोगों के पन्ने होते हैं वो किससे बने होते हैं? सेल्यूलोज के बने होते हैं, सेल्यूलोज के बने होते हैं। तो अगर आप लोग खुले में रखोगे तो इन सेल्यूलोज का क्या हो जाता है? ऑक्सीडेशन हो जाता है, जिसकी वजह से इनका कलर क्या हो जाता है दोस्तों, भूरा सा पड़ जाता है। इस प्रोसेस को, इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं foxing. Correct answer option number two आ जाएगा। कैसे होता है देखो सर, कुछ इस प्रकार से हो जाता है ना पन्ने आपके, चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर बताएंगे। बताओ दोस्तों, जो मॉस्किटो की लाइफ साइकिल होती है ना, मतलब आप लोग जब मॉस्किटो को देखते हो ना, तो बेसिकली वो मॉस्किटो जो बनाना वो फाइनल स्टेज है, इससे पहले किस किस स्टेज से गुजरा आप लोगों को वो बताना है। चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, आइए मैं समझाता हूं। इधर देखो, देखो इधर देखो, देखो जो मॉस्किटो होता है ना, पहले वो एग जो होता है ना, ऑब्वियसली जो मॉस्किटो होता है आप लोग, अच्छा मैं आप लोगों से पूछूं मॉस्किटो की एवरेज लाइफ क्या है, कौन बताएगा मॉस्किटो की एवरेज लाइफ? दोस्तों मेल मॉस्किटो जो होते हैं ना, यानी नर मच्छर होते हैं ना, उनकी जो आयु होती है वो फीमेल मॉस्किटो यानी मादा मच्छर से कम होती है। इनकी होती है दोस्तों, अगर एवरेज बात करें सब मॉस्किटो को मिला के तो केवल और केवल एक वीक, एक सप्ताह, जबकि फीमेल की होती है दोस्तों तीन से चार सप्ताह। समझ लो बात को। अब ये जो मॉस्किटो बना वो बना कैसे है दोस्तों? जो अंडे, अंडे से बनता है ये, तो एग से पहले बनता है लार्वा, लार्वा से बनता है दोस्तों प्यूपा, फिर प्यूपा से ये बनता है एडल्ट। ठीक है, तो पहले आएगा एग आएगा, अंडा आएगा, अंडा के बाद में आएगा लार्वा, लार्वा के बाद में आएगा प्यूपा, प्यूपा के बाद में पूर्णक मतलब एडल्ट बन जाएगा ये। करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। ठीक है, चले आगे। चलिए अब 27 जनवरी को दोपहर तीन बजे वाली शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए वो मैं आपको करवाता हूं, बताएंगे, बताए आप लोग। Choose the word that is different from the other three. इनमें से एक ऐसा शब्द को चुनना है जो बाकी तीन से अलग हो, बताइए। लीवर, हैंड, किडनी, हार्ट, बताओ। सिंपल सा क्वेश्चन है यार। देखो आप लोग अपने हाथ को देख सकते हो, देख सकते हो, लीवर को देख सकते हो क्या? किडनी को दिख रही है क्या बाहर से? आपका हृदय दिख रहा है क्या? नहीं। तो हैंड आप लोगों का एक एक्सटर्नल ऑर्गन है, बाह्य अंग है, जबकि ये तीनों आपके इंटरनल ऑर्गन्स है। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे, हाइग्रोमीटर क्या मेजर करता है? देखो दो चीज होती है, कंफ्यूज मत हो, एक तो होता है हाइड्रोमीटर, एक तो होता है हाइड्रोमीटर। दोस्तों हाइड्रोमीटर क्या मेजर करता है? रिलेटिव डेंसिटी यानी आपेक्षिक घनत्व। सर ये रिलेटिव डेंसिटी क्या होती है? किसी भी पदार्थ का रिलेटिव डेंसिटी अगर आपको निकालना है, आपेक्षिक घनत्व निकालना है, तो क्या करते हैं, उसमें पानी के घनत्व से भाग लगा देते हैं। जैसे मैंने बोला पारा जो होता है मरकरी, इसकी डेंसिटी है तेरह हजार छह सौ किलोग्राम पर मीटर क्यूब। इसका आपेक्षिक घनत्व बताओ, रिलेटिव डेंसिटी बताओ। तो मैं क्या करूंगा, इस पारे के घनत्व में पानी के घनत्व से भाग लगा दूंगा। पानी का घनत्व होता है एक हजार, तो कितना आ जाएगा? 13.6। तो दोस्तों ये जो रिलेटिव डेंसिटी होती है सीधे आप लोग निकाल सकते हो, एक डिवाइस है जिसका नाम है हाइड्रोमीटर। और हाइग्रोमीटर क्या करता है? ह्यूमिडिटी मेजर करता है, आर्द्रता, नमी, इस एयर में जल वाष्प की मात्रा कितनी है उसी को ह्यूमिडिटी बोलते हैं, आर्द्रता बोलते हैं, नमा, नमी बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे। Which of the following bird is a critically endangered species? Endangered किसको बोलेंगे दोस्तों? बिल्कुल जो संकटग्रस्त है, मतलब खत्म होने के प्रजाति पे, खत्म होने के कगार पे है। क्रिटिकली मतलब भैया वो विलुप्त होने के कगार पे है। अब बताओ, चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा great Indian bustard, option number 2। भैया यहां पर देखो, पहले तो बात आती है इंडेंजर्ड स्पीसीज क्या होती है सर, पहले तो मुझे ये बताओ। तो इंडेंजर्ड स्पीसीज आप लोग किसको बोलोगे? अ स्पीसीज ऑफ एनिमल और प्लांट, यानी हम लोग इंडेंजर्ड स्पीसीज उसको बोलेंगे। ये एक प्लांट की प्रजाति हो सकती है या किसी एनिमल की प्रजाति हो सकती है that is seriously at risk of extinction, मतलब जो बिल्कुल विलुप्त होने की कगार पे है। समझ में आ गई बात को? तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो एक बर्ड है, पक्षी है, आप लोग इसका स्टेटस देख सकते हो, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, मतलब भैया बहुत खराब स्थिति है इनकी, है ना। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे। ब्रैसिका कैम्पेस्ट्रिस ये किसका बॉटनिकल नेम है, ये साइंटिफिक नेम है, बताओ। चार आप लोग को ऑप्शन दिए हुए हैं, तो ये आप लोग का हो जाएगा दोस्तों फील्ड मस्टर्ड का ऑप्शन नंबर 4, जो कि क्या है, एक प्लांट है। ये क्या है, एक प्लांट है, इसी का ही क्या है, ये बॉटनिकल नेम है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। ठीक है, तो फील्ड मस्टर्ड क्या है ये आप लोग देख सकते हो, प्लांट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, राना टिग्रिना किस जानवर का वैज्ञानिक नाम है? देखो जब NTPC के क्वेश्चन वो चल रहे थे, एग्जाम चल रहे थे, तब मैंने एक अलग से वीडियो करा था, आपने देखा था क्या साइंटिफिक नेम? साइंटिफिक नेम याद करें ट्रिक से, क्योंकि बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। वो वीडियो आप लोग देखना, उसमें बहुत क्वेश्चन आप लोगों के पूछे गए हैं एग्जाम में, तो वो जरूर देखिए आप लोग। जब भी सीबीटी 2 होगा उससे पहले भी हम लोग कर ही लेंगे कुछ अलग अलग। चलो देखो, तो जो फ्रॉग होता है, मेंढक होता है, इसी का ही साइंटिफिक नेम क्या होता है, राना टिग्रिना होता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 3 आपका हो जाएगा। चलो अब मैं आप लोगों को 20 जनवरी दोपहर 3 बजे की शिफ्ट में जो science के क्वेश्चन पूछे गए वो मैं आपको करवाने वाला हूं। चलो दोस्तों देखो यहां पर, दोस्तों ये तो क्वेश्चन कर चुके हैं अपन, ये कर चुके हैं ना, ये कर चुके हैं, रुको एक बार यार, ये भी कर चुके हैं, रुको एक बार और देखो, विटामिन सी ये भी कर चुके हैं, ये भी कर चुके हैं, ये भी कर चुके हैं, अच्छा ये वाले नहीं कर, ये वाले नहीं करे ना, ये पहले करा दिए मैंने आपको दूसरे मतलब पहले आपको बता सात आठ क्लास ले चुका मैं। तो 12 मार्च के शिफ्ट के क्वेश्चन करते हैं सुबह साढ़े दस बजे वाले के। लाइट इज ट्रांसमिटेड इन, दोस्तों जो लाइट होती है वो कैसे ट्रेवल करती है बताओ? ऊर्ध्व रेखा यानी वर्टिकल लाइन, सीधी रेखा स्ट्रेट लाइन, क्षैतिज रेखा हॉरिजॉन्टल लाइन, वक्र रेखा ये कर्व में करती है, बताओ बताओ। दोस्तों ध्यान रखो आप लोग, जैसे आप लोगों को जब मिरर पड़ा होगा, आपने लेंस पढ़ा होगा, उसमें क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये कोई, मैं मान लेता हूं कोई लेंस है, कॉनकेव लेंस है मान लो, अवतल लेंस है, इसमें प्रकाश की किरण गई तो कॉनकेव लेंस क्या करता है, प्रकाश किरणों को डाइवर्ज कर देता है। अब दोस्तों जो भी व्यक्ति यहां पर होगा उसको कहां से लगेगा कि लाइट आप लोग की यहां से आ रही है, क्योंकि लाइट हमेशा आप लोगों की क्या करती है कि स्ट्रेट पाथ में ट्रेवल करती है। तो भैया जब ऐसे आ रही है तो उसको लग रहा होगा यहां से कहीं से आ रही होगी, क्लियर। तो हमेशा स्ट्रेट लाइन में करती है, सीधी रेखा में करती है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू होगा, ध्यान रखो, ठीक है। दोस्तों न्यूमेरिकल है ये, करे करते हैं, इधर आ जाओ। सर मुझे क्वेश्चन नहीं दिख रहा, नहीं दिख रहा ना, मेरे को भी नहीं दिख रहा, एक मिनट रुको, मैं इधर लिख देता हूँ, ठीक है। पहले देखता हूँ मिटेगा थोड़ी है, अच्छा मिट जाएगा, चलो चलो चलो। देखो एक काम करते हैं, डाटा अलग से लिख लेता हूं मैं। एक निश्चित बल, कोई बात नहीं, अरे दोस्तों क्वेश्चन नहीं बन रहा क्या, नहीं कर, मतलब क्वेश्चन नहीं दिख रहा तो नहीं करवाऊं क्या? आप लोगों को क्वेश्चन नहीं दिख रहा मुझे भी पता है, मैं इधर लिख देता हूं, है ना, जिससे हमारे लिए आपको समझना आसान हो। कोई बात नहीं, देखो देखो इधर देखो क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन में, एक निश्चित बल 10 किलोग्राम द्रव्यमान की एक वस्तु पर 2 सेकंड तक कार्य करता है, ठीक है। ये कोई एक वस्तु थी जिसका द्रव्यमान आपको दिया हुआ है दोस्तों 10 किलोग्राम, ठीक है, 10 किलोग्राम, और कितने समय के लिए आपने बल लगाया, 2 सेकंड के लिए। कौन सा बल लगाया, एक निश्चित बल। निश्चित बल का मतलब है कांस्टेंट फोर्स लगाया। जैसे मान लो 100 न्यूटन लगा दिया, 200 न्यूटन, ऐसा नहीं है उसका फोर्स का मान चेंज हो रहा है, कभी 200 से 201 कर रहे हो, कभी 198 कर रहे हो, मुझे नहीं पता, बस मुझे यह पता है कि मैंने एक फोर्स लगाया इस पे, कितने समय के लिए, 2 सेकंड के लिए लगाया। उस वस्तु का द्रव्यमान कितना था, 10 किलोग्राम था, ठीक है। इससे वस्तु का वेग 5 मीटर प्रति सेकंड से बढ़कर 10 मीटर प्रति सेकंड हो गया। अच्छा, मतलब पहले जो ये वस्तु थी ना, पहले जो वस्तु थी इसका वेग कितना था, प्रारंभ में इसका वेग कितना था, 5 मीटर पर सेकंड था। यू का मान कितना है, 5 मीटर पर सेकंड। और जैसे ही आप लोगों ने इस पे फोर्स लगाया तो हम लोगों ने क्या देखा, इसका वेग 5 से 10 हो गया, यानी इसका प्रारंभ में वेग 5 मीटर पर सेकंड था, फाइनल वेलोसिटी अंतिम वेग कितना हो गया दोस्तों, 10 मीटर पर सेकंड हो गया, ठीक है।
अब क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, अब यदि समान बल पांच सेकंड तक लगाया जाता है तो वस्तु का अंतिम वेग क्या होगा। अच्छा देखो क्वेश्चन ये था, बात को समझो। दस किलोग्राम की वस्तु थी, मैंने दो सेकंड के लिए क्या लगाया, फोर्स लगाया। मतलब कोई वस्तु थी जो इस वेग से गति कर रही थी, मैंने इस पे फोर्स लगाया दो सेकंड के लिए, जिससे मैंने देखा इसका वेग कितना हो गया, ये हो गया। अब आपको वही फोर्स पांच सेकंड के लिए और लगा के रखना है, तो आप लोगों को देखना है इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी। ये आप लोगों से क्वेश्चन में पूछा गया था, और बल कितना लगाया दोस्तों आप लोगों को ये चीज पूछी गई है। तो कैसे करें इस क्वेश्चन को सॉल्व। सबसे पहले फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स का जगह ही नहीं है यार, रुको, ठीक है अब इधर कर लेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो आप लोगों को फोर्स का मान निकालना है। फोर्स क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, यही होता है। इस वस्तु का मास कितना था दोस्तों, दस किलोग्राम था, तो मैं लिख दिया दस। एक्सेलरेशन क्या होता है सर, वेग में परिवर्तन की दर, यानी वेग में कितना परिवर्तन हुआ बट्टे कितने समय में हुआ, तो टेन इंटू वेग में कितना परिवर्तन हुआ सर, पहले पांच था अब दस हो गया, कितने का परिवर्तन हो गया, पांच का हो गया, कितने समय में हुआ, दो सेकंड में हुआ। क्लियर, तो दस बट्टे दो आपका हो जाएगा पांच, पांच इंटू पांच हो जाएगा पच्चीस। तो फोर्स कितना लगा दोस्तों, पच्चीस न्यूटन का फोर्स लगा। पहली बात तो फोर्स आ जाएगा पच्चीस न्यूटन का, तो ये वाला ऑप्शन होगा नहीं, ये वाला ऑप्शन होगा नहीं। अब देखो मुझे एक चीज बताओ भैया, जब दस मीटर पर सेकंड वेग यहीं पर हो गया तो आप पांच सेकंड के लिए और लगा रहे हो, तो भैया फोर्स तो लगता जा रहा है, वेग इसका बढ़ता जाएगा ना, तो सात पॉइंट पांच कैसे आ सकता है, यही आएगा। तो ऑप्शन से ही कर दो, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री आ जाएगा। समझ गए बात को। बाकी अगर कोई निकालना चाहता है सर कैसे निकाले तो आ जाओ, वो भी बताता हूं। एक समीकरण होता है v बराबर u प्लस ए टी, ठीक है। तो आप लोगों को दोस्तों यहां से आगे पांच सेकंड के लिए निकालना है, तो इस वाली जर्नी के लिए प्रारंभिक वेग कितना हो गया, दस हो गया ना, तो प्रारंभिक वेग हो गया दस, आपको फाइनल वेग निकालना है, है ना, कितने समय में, पांच सेकंड में निकालना है। एक्सेलरेशन का मान कितना है, एक्सेलरेशन का मान था ना पांच बट्टे दो ही तो आया था, एक्सेलरेशन का मान ढाई आया था, पांच बट्टे दो आया था, ये दो से सुनो v का मान आ जाएगा दस प्लस पच्चीस बट्टे दो, पच्चीस बट्टे दो कितना हो जाएगा साढ़े बारह, ये तो बाईस पॉइंट पांच आ रहा है। अब ये पा तो लगाए वस्तु का अंतिम वेग क्या होगा, दोस्तों समझो मेरी बात, अब यदि समान बल पांच सेकंड तक लगाया जाए तो अब हमको यह समझ में नहीं आ रहा पांच सेकंड कौन सा पूछ रहा है, वो वो यहां से अगला पांच सेकंड पूछ रहा है या फिर यहां से पूछ रहा है। तो अगर भैया यहां से बोल रहा है तो फिर हम लोग इधर टाइम में तीन सेकंड ही रखेंगे, और यहां से पूछा तो पांच सेकंड रखेंगे, तो पांच सेकंड में तो आंसर आ नहीं रहा, तो यहां से भी तीन सेकंड रख लेना, साढ़े सत्रह आ जाएगा। समझ गए? और बाकी हम लोग ऑप्शन से भी कर सकते हैं। भैया फोर्स का मान तो आ ही गया, तो पच्चीस आया था तो ये ऑप्शन ये ऑप्शन होगा नहीं। और आप लोगों से बोला जा रहा है अब आगे वेग कितना होगा अगर पांच सेकंड तक कंटिन्यू रखे, ये तो भैया दो सेकंड में इतना आ गया, यानी तीस सेकंड तक और लगाना है, तो ऑब्वियसली बात है दस से ज्यादा ही आएगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री आ जाएगा, ऑप्शन से ही कर सकते हो आप, ठीक है। चलो आ जाओ, अब मैं आप लोगों को चार फरवरी दोपहर तीन बजे वाली शिफ्ट के क्वेश्चन करवाने वाला हूं। बताएंगे आपको बताना है that is not a carnivorous plant, इनमें से कौन सा एक कार्निवोरस प्लांट नहीं है। दोस्तों कार्निवोरस प्लांट कौन से होते हैं, इनको हिंदी में बोलते हैं मांसाहारी पौधे। तो कार्निवोरस प्लांट बेसिकली क्या होते हैं, ऐसा नहीं है कि वो प्लांट जो फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं, प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं, उनको कार्निवोरस प्लांट बोलोगे, नहीं दोस्तों। कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो कि अपने न्यूट्रिशन को पूरा करने के लिए उनके पास में जो इंसेक्ट्स होते हैं ना, उनको क्या कर लेते हैं, ट्रैप कर लेते हैं। आप लोग बोलेंगे कैसे करते हो दोस्तों, इनमें कुछ ऐसा जो उनकी पत्ती होती है ना, उनमें कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है कांटे जैसा, तो जैसे इंसेक्ट वहां पर आता है उसको ट्रैप कर लेते हैं और उससे क्या करते हैं वो न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करते हैं। ऐसे प्लांट को हम लोग बोलते हैं कार्निवोरस प्लांट। तो आप लोगों से बोला जा रहा है कौन सा कार्निवोरस प्लांट नहीं है, इसमें से टाइगर लिली कार्निवोरस प्लांट नहीं है, बाकी ये आप लोगों के क्या है कार्निवोरस प्लांट है जो कि इंसेक्ट को ट्रैप कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे बताएंगे, इनमें से कौन सी चीज हेनरी बेक्यूरेल के द्वारा डिस्कवर करी गई थी। ये क्वेश्चन छह सात बार आ चुका है। तो जो रेडियो एक्टिविटी थी वो किसके द्वारा डिस्कवर हुई थी, वो हुई थी हेनरी बेक्यूरेल के द्वारा। करेक्ट आंसर आप लोग का ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आंसर आप लोग बताएंगे। In which of the following plant groups are the seed present inside the fruit. इनमें से कौन से प्लांट ऐसे हैं, मतलब ये कौन से पौधों का समूह ऐसा है, ये सभी आप लोगों के क्या है, पौधों के समूह का नाम है। तो ऐसे पौधों के समूह का नाम बताइए जिनके फल में बीज प्रेजेंट होते हैं। देखो मैं आप लोगों को बता देता हूं, देखिए दोस्तों जितने भी प्लांट आप लोगों के होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है क्रिप्टोगेमिया, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं अपुष्पोभिद, क्लियर है क्या? और एक होता है आप लोगों के फेनेरोगेमिया, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं पुष्पोभिद, क्लियर। सर ये क्रिप्टोगेमियो वाले जो प्लांट होते हैं इनमें क्या खास बात होती है, इनमें आप लोगों के फ्लावर नहीं होते हैं, पुष्प नहीं होते हैं, ओके।
इन वाले प्लांट में सीड नहीं होते हैं, यानी बीज नहीं होते हैं। जो फेनेरोगेमिया होते हैं, इन वाले प्लांट की क्या खास बात होती है, इनमें फ्लावर होते हैं, इनमें सीड होते हैं। अब जो क्रिप्टोगेमिया होते हैं वो भी तीन आगे तीन भागों में बांटते हैं, एक तो थैलोफाइटा, एक ब्रायोफाइटा और एक टेरिडोफाइटा, जिसकी स्पेलिंग पी से शुरू होती है। और ये जो आपके फेनेरोगेमिया होते हैं ना, इसको हम लोग दो पार्ट में बांटते हैं, एक तो होता है जिम्नोस्पर्म, एक होता है एंजियोस्पर्म। दोस्तों जिम्नोस्पर्म को हम लोग हिंदी में बोलते हैं अनावृत बीजी, अनावृत बीजी, और एंजियोस्पर्म को बोलते हैं आवृत बीजी। तो क्या होते हैं दोस्तों, देखो ना थैलोफाइटा में बीज होंगे, ना ब्रायोफाइटा में होंगे, ना टेरिडोफाइटा में होंगे, इसमें आपके बीज नहीं होंगे, ठीक है। और किसमें नहीं होंगे, ब्रायोफाइटा, इनमें भी नहीं होंगे। कहानी क्लियर है, ठीक है। अब दोस्तों जिम्नोस्पर्म जो होते हैं और एंजियोस्पर्म जो होते हैं, इन दोनों में एक डिफरेंस और है। पहली बात तो क्या है, अनावृत बीजी, आवृत बीजी, नाम से समझ में आ रहा होगा, अनावृत बीजी, इनके बीच पे कोई आवरण नहीं होता है, कोई कवरिंग नहीं होती है, ध्यान आप लोग रखिएगा। आवृत बीजी का मतलब क्या है, इनके बीच पे कुछ कवरिंग होता है, कुछ आवरण होता है। पहला डिफरेंस तो ये समझ में आ गया। एक डिफरेंस और ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये जो आप लोगों के जिम्नोस्पर्म होते हैं ना, इनमें फ्लावर, इनमें पुष्प नहीं होते। आप लोग बोलेंगे सर आपने तो यहां पर बताया था, तो मैंने कॉमन बताया था कि इनमें जनरली पाए जाएंगे, इनमें अब इनमें जो दो है ना, इनमें सीड तो दोनों में पाए जा रहे हैं, बट इनमें ध्यान रखेंगे जो जिम्नोस्पर्म होते हैं ना, इसमें आप लोग के फ्लावर पुष्प नहीं पाए जाते हैं, इनमें क्या पाए जाते हैं, फ्लावर पाए जाते हैं। क्लियर। अब आप लोगों को पता है दोस्तों जो फ्रूट बनता है वो कैसे बनता है, जो फ्लावर का जो ओवेरी होता है ना, अंडाशय जो होता है, इसी से क्या बनता है आप लोगों का, वो बनता है, फ्रूट बनता है। क्लियर है क्या? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एंजियोस्पर्म, है ना, एंजियोस्पर्म हो जाएगा, seed present inside the fruit. तो जिनके फ्रूट में सीड होता है, फ्रूट बनेंगे किससे, फ्लावर से तो बनते हैं, फ्लावर में जो ओवेरी होता है ना, अंडाशय जो होता है, इसी से यही पक्के क्या बनाता है, फ्रूट बनाता है, फल बनाता है, और उसके अंदर जो ओव्यूल होते हैं ना, बीजांड होते हैं, उससे बनते हैं बीज। क्लियर? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। और इनके बीच पे कवरिंग हो गई ना पूरी की पूरी, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं चार जनवरी दोपहर तीन बजे दोपहर तीन बजे वाले के क्वेश्चन, ठीक है। बताओ, टैक्सोल is extracted. चलो दोस्तों अब ये बाकी के क्वेश्चन हम लोग कल कर लेंगे, ठीक है, बाकी के क्वेश्चन हम लोग कर लेंगे कल, बाकी के क्वेश्चन हम लोग करेंगे अब कल, ठीक है। तो डेली सुबह साढ़े नौ बजे जुड़ना ना भूले। रोज मैं आप लोगों को NTPC CBT 1 में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो मैं आप लोगों को करवा रहा हूं, और साथ में ये वाली क्लासेस तो दोस्तों सारे देखो, जिन भी बच्चों को नहीं पता होगा, दो बजे वाले में इतने सारे NTPC के क्वेश्चन करा दिए है, कम से कम ये सोलह सत्रह दिन से क्लास चल रही है।
इतनी सारी रेस्पॉन्स शीट है, इतनी सारी रेस्पॉन्स शीट है भैया, आप लोगों को NTPC के सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। तो डेली 2 पीएम और 1 पीएम पे जुड़ना ना भूले। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन दोनों ही क्लासेज में आप लोगों को आपकी रैंक मिलती है। क्लास में आओ, देखो परफॉर्मेंस क्या चल रही है। तो सर ज्वाइन कैसे करें? Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, गोल सेलेक्ट करें, एसएससी एग्जाम, इस स्पेशल क्लासेज में आइए, मेरा नाम सर्च करिए नीरज जांगिड़, मुझे आप लोग फॉलो करिए, इधर स्पेशल क्लासेज में आपको मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे आप लोगों से कोड पूछा जाता है, तो नीरज इलेवन लगा के आप लोग इसको अनलॉक कर देंगे। बेहतर तैयारी के लिए दोस्तों सब्सक्रिप्शन से जुड़ी है, यहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट मिलते हैं, हर क्लास की शानदार पीडीएफ मिलती है, सभी टीचर्स की क्लासेज मिलेगी, अनलिमिटेड एक्सेस है, कितनी बार आप लोग देख सकते हो। बायलिंगुअल कंटेंट है, जो मेरे science के कोर्स चल रहे हैं वो भी आप लोग देख सकते हो, बाकी टीचर के जो कोर्स है वो भी आप लोग देख लोगे। तो जब सब्सक्रिप्शन लोगे यहाँ पर आपके पास में प्राइस आएगी, कोड लगाओ नीरज ग्यारह, जो डिस्काउंट है वो वाली प्राइस पे करिए। और दोस्तों नीरज ग्यारह कोड किसी भी कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन लो, वहां पर डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। क्लियर है दोस्तों? तो मिलते हैं एक बजे और दो बजे वाली क्लास में। अपना ध्यान रखिए, कल बाकी के क्वेश्चन हम लोग करेंगे कल, ठीक है? बाय बाय, टेक केयर। जो बोल रहे हैं फिजिक्स चार बजे वाली प्लेलिस्ट में भी करवाया, कुछ दिन पहले जाके देख लो, ठीक है? Bye bye.